Hello everyone, I hope all are feeling well. जो भी जहाँ होंगे बढ़िया होंगे। और इस वीडियो में हम लोग क्लास नाइन्थ की एक चैप्टर है the legend of Northland, legend of Northland, उसके बारे में, उसकी समरी के बारे में अभी हम लोग देखेंगे। आखिर उसकी समरी क्या बोलती है और जो नाइन्थ क्लास की ये चैप्टर है पोएम में आती है, तो उसके बारे में हम लोग यहाँ पे देखते हैं। नॉर्थलैंड उत्तरी ध्रुव के पास एक ऐसा क्षेत्र है जहाँ दिन कम होते हैं क्योंकि सूर्य की किरणें बहुत कम समय के लिए पहुँचती है। यहाँ सर्दियों के दौरान रात की अवधि लंबी होती है और दिन छोटे होते हैं। पंक्ति चार में वह शब्द इस क्षेत्र में रहने वाले लोगों को दर्शाता है। साथ ही कवि का कहना है कि रात की अवधि लंबी है और लोग उनके माध्यम से सो नहीं सकते। कवि इस तथ्य पर जोर देना चाहता है कि रातें बहुत लंबी है। यह क्षेत्र बर्फीले क्षेत्र के रूप में गंभीर ठंड की स्थिति का अनुभव करता है। इसके अलावा बारहसिंगा वो जानवर है जो ध्रुवीय क्षेत्र में रहते हैं, जिसका उपयोग लोग अपनी ढलान को खींचने के लिए करते हैं। साथ ही कवि कहता है कि बच्चे ध्रुवीय भालू के शावकों की तरह देखते हैं क्योंकि वे भालू की त्वचा के फर से बने कपड़े से बनते हैं। तीन पैरा के इन लाइन फर्स्ट में वे बड़ों को संदर्भित करते हैं और उन्हें बच्चों को संदर्भित करते हैं। इसके अलावा बुजुर्ग युवा लोगों के बारे में एक अजीब और दिलचस्प कहानी बताते हैं। हालांकि कवि यह नहीं मानता कहानी सच है या फिर एक महत्वपूर्ण संदेश देता है। यह गाथा उस समय को संदर्भित करता है जब Saint Peter दुनिया में रहते हैं और चारों ओर जाते हैं। सभी संतों की तरह लोगों को आध्यात्मिक व्याख्यान देते हैं। और फिर एक दिन एक घटना हुई। व्याख्यान देते समय एक दिन वह एक झोपड़ी के दरवाजे पर पहुंचा जहां एक छोटी सी महिला चिमनी में केक बना रही थी। Saint Peter उस दिन बहुत भूखा था क्योंकि उसने भोजन नहीं किया था और वो कमज़ोर महसूस कर रहा था। इसलिए वो महिलाओं से संपर्क करती है और उसके द्वारा पके हुए केक से एक केक मांगता है। महिला स्वार्थी थी और उन्होंने स्टोर से केक नहीं दिया। इसकी जगह वो Saint Peter के लिए एक बहुत छोटा केक बनाती है। वो अपने चीज़ों को साझा नहीं करना चाहती। हालांकि जब वो केक बेक करने के लिए रखती है तो उसे लगता है कि उसे छोड़ देना बहुत बड़ी बात है। दुखी महिलाओं ने फिर एक छोटा केक बनाना शुरू किया। उसने यह तीन बार किया, लेकिन Saint Peter को कोई केक नहीं दिया। वह कारण जब उसने खा लिया वे छोटे लग रहा था, लेकिन जब उन्हें देना था तो उन्होंने किसी को देने के लिए बहुत बड़ा महसूस किया और अंत में उसने अपनी रसोई के सेल्फ पर सभी केक रखे और संत को कोई केक नहीं दिया। Saint Peter ने क्रोधित होकर उसे शाप दिया क्योंकि वो बहुत भूखा था और बहुत कमज़ोर महसूस कर रहा था। संत ने उसे कहा कि तुम स्वार्थी हो और मनुष्य के रूप में जीने के लायक नहीं हो। वह आगे जोड़ता है कि भगवान ने उसे गर्म रखने के लिए उसे भोजन, आश्रय और आग दी है, लेकिन वह स्वार्थी और लालची हो गई है। इसलिए महिला एक ऐसी चिड़िया बन गई जिन्हें पूरा दिन काम कर करके अपने घर को लकड़ी से बोर करके घर बनाना पड़ता था। जब Saint Peter ने उसे शाप दिया तो वो एक पक्षी बन गई और चिमनी से उड़ गई। जब वो उड़ती थी तो उसके सिर पर लाल टोपी होती थी जो महिलाएं पहनती है। इसके अलावा जब ग्रामीण इलाकों में लोग और बच्चे इस तरह के पक्षी को देखते हैं तो उनके बड़े उन्हें पक्षी की यह कहानी सुनाते हैं। तो ये जो क्लास नाइन्थ की थी इसका हम लोगों ने हिंदी समरी देखा, छोटी सी उसको छोटा ब्रीफ ब्रीफ किया गया। आपको कैसा लगा आप कमेंट करके बताएंगे। जल्दी मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।